Hello friends, 80 word per minute editorial dictation start होगी फाइव सेकेंड बाद। स्टार्ट। निचले दर्जे के व्यक्ति की चाहत हमेशा सिर्फ पैसा होती है, ना कि मूल्य। औसत व्यक्ति पैसा व मूल्य दोनों चाहता है और कई बार धन के लिए मूल्यों से समझौता कर लेता है। वही श्रेष्ठ व्यक्ति को कितना भी धन मिले, वह उन मूल्यों पर टिका रहता है जो उसे सबसे प्रिय हैं। और मेरे लिए राजकुमार केसवानी मेरे जानने वाले कई बहुत अमीरों से कहीं अधिक समृद्ध इंसान थे, क्योंकि उन्होंने अपने मूल्यों का कभी भी व्यापार नहीं किया, इसलिए वे अक्सर नौकरियाँ बदलते थे। उनके इस्तीफे के बाद जब मैं उन्हें फ़ोन करता तो ज़िंदादिली से कहते, दो वक्त की रोटी और एक टाइम का दारू देने का तो ऊपर वाले ने मुझे वादा किया है और मुझे मालूम है कि उस पर कोई आँच नहीं आएगी, तो महीने की तनख्वाह के लिए मैं क्यों अपने मूल्यों से समझौता करूँ। वह मूल्यों के चलने वाले इंसान थे, एक अच्छे मित्र और पारिवारिक व्यक्ति, तथ्यपरक इतिहासकार, कलाकृतियाँ जमा करने के उत्सुक, रोमांटिक फ़िल्मों के शौकीन, विलक्षण संगीत प्रेमी, सिद्धहस्त लेखक और बहुत शानदार किस्सागो, जिनके पास अपने किस्से से पार्टियों में कई लोगों का ध्यान खींचने की अद्भुत क्षमता थी। और मैंने उनके साथ उन्नीस सौ साठ के बाद के किस्से कहानियाँ सुनते हुए जब तक दो तीन नहीं बज जाते थे, कई रातें बिताई हैं। और अगले दिन मैं हमेशा हैंगओवर महसूस करता था। वो इसलिए नहीं कि मैंने पी हुई थी, बल्कि इसलिए कि जिस बहुमूल्य इतिहास के बारे में वो बताते थे, वो अक्सर इतना होता था कि उसकी जुगाली करना व दिमाग में याद रख पाना मुश्किल था। दुनिया ये जानती है कि केसवानी पहले पत्रकार थे जिन्होंने दो तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को घटी भयानक दुर्घटना से दो साल पहले ही यूनियन कार्बाइड के कीटनाशक संयंत्र में सुरक्षा चूक की ओर ध्यान दिलाया था। पर शायद कुछ लोगों को न पता हो कि उन्होंने भोपाल के यूनियन कार्बाइड प्लांट के मामलों में उन्नीस सौ इक्यासी से ही रुचि दिखानी शुरू कर दी थी, जब चौबीस दिसंबर उन्नीस सौ इक्यासी को प्लांट में काम करने वाले एक कर्मचारी व उनके मित्र मोहम्मद अशरफ की दुर्घटनावश फॉस्जीन सूंघने से मौत हो गई थी। वह ब्रेकिंग न्यूज़ वाले पत्रकार नहीं थे, इसलिए उन्होंने उन्नीस सौ बयासी में अपने पहले लेख से पहले सारे सबूत जुटाने में नौ महीने लगाए, ताकि उसका कोई खंडन न कर सके। अगर सबसे ताकतवर अमेरिकी कंपनी तब किसी से खौफ खाती थी तो वो और कोई नहीं, केसवानी थे। भारत की महान फ़िल्म मुग़ल-ए-आज़म की साठवीं सालगिरह पर दो हज़ार बीस में आई उनकी किताब दास्तान-ए-मुग़ल-ए-आज़म मेरी पसंदीदा थी। इस फ़िल्म के पर्दे के पीछे की घटनाएँ, दुर्लभ दिलचस्प किस्से किताब में संजोए हैं, जिसे लिखने में कई साल लगाए। मैं निजी तौर पर ऐसे कई पाठकों को जानता हूँ जो इस अख़बार के रविवारीय रसरंग में हर हफ़्ते प्रकाशित उनके स्तंभ आपस की बात का इंतज़ार करते थे। कई कला प्रेमी मुझसे सहमत होंगे कि इस दुनिया में कुछ चीज़ें सदा के लिए हैं। मुग़ल-ए-आज़म ऐसी ही एक रचना है। चाहे वह फ़िल्म हो, नाटक या किताब के रूप में हो। जैसे कालजयी कृतियाँ जीवित रहती हैं, वैसे ही राजकुमार केसवानी, जिनका निधन इस शुक्रवार को हो गया, उनकी स्मृतियाँ भी उनके मूल्यों की वजह से सदा रहेंगी। मैं दैनिक भास्कर का उनका कैनवास बनने के लिए शुक्रगुज़ार हूँ, जिनके काम को उनके लाखों पाठक हमेशा याद रखेंगे। स्टॉप।